Isabgol ki bhusi लेने के फ़ायदे, अगर हम बात करें कि इसके क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं, या आप सोच रहे हैं isabgol ki bhusi लेने की, या फिर आप बच्चों को देना चाहते हैं, या फिर आप ले रहे हैं प्रेजेंट में isabgol ki bhusi, तो इसके क्या बेनिफिट्स हैं और क्या नुकसान है। क्योंकि इसे सबसे ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन में उपयोग किया जाता है, लेकिन कॉन्स्टिपेशन के अलावा भी इसके कई सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। अगर आप नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप चाहते हैं इस तरह की और वीडियोस मिले आपको, अपडेटेड मिले आपको, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सो हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका डॉक्टर लोकेंद्र, फिर से स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज इस वीडियो में इसबगोल के बारे में बहुत सारी जानकारी हम जुटाएंगे। इसबगोल को इंग्लिश में psyllium husk कहा जाता है। इसके अंदर पाँच ग्राम इसबगोल में चार ग्राम फाइबर की मात्रा मिल जाती है। अब सोचिए, पाँच ग्राम इसबगोल में चार ग्राम फाइबर की मात्रा है तो कितना इफेक्टिव होगा ये आपकी कॉन्स्टिपेशन के लिए। तो सबसे पहला तो ये कॉन्स्टिपेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। कॉन्स्टिपेशन के अलावा इसके अंदर बीस कैलोरीज पाई जाती है और थोड़ी बहुत मात्रा में इसमें कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। इसके अंदर फैट बिल्कुल भी नहीं होती है, इसके अंदर प्रोटीन बिल्कुल भी नहीं होती है। तो इसबगोल के कई सारे फ़ायदे हैं। इसके अलावा ये इनसॉल्युबल फाइबर इसके अंदर होता है, जो कि आपकी इंटेस्टाइन को ज़्यादा इरिटेट नहीं करता है, वहाँ इन्फ्लेमेशन नहीं करता है और आसानी से कॉन्स्टिपेशन को हटा देता है। दूसरा, पाइल्स के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि पाइल्स कॉन्स्टिपेशन की वजह से देखने को मिलता है और जब कॉन्स्टिपेशन आपका हट जाएगा तो धीरे-धीरे पाइल्स भी ठीक होना स्टार्ट हो जाएगा। कई लोगों का प्रश्न था, हमने पिछली वीडियो जब बनाया था तो उसमें कई लोगों ने पूछा था कि पाइल्स में इस इसबगोल को ले सकते हैं, क्या पाइल्स ठीक हो सकते हैं इसबगोल से। कई लोगों का प्रश्न था कि इसबगोल से या इसबगोल लेने से पाइल्स ठीक हो सकता है। तो इसबगोल से पाइल्स प्रॉपरली ठीक तो नहीं होगा, लेकिन जब कॉन्स्टिपेशन ठीक होगा तो कॉन्स्टिपेशन का कॉम्प्लिकेशन होता है पाइल्स। जब कॉन्स्टिपेशन ठीक हो जाएगा आपका तो धीरे-धीरे पाइल्स भी धीरे-धीरे स्टार्ट हो जाएगी ठीक होना। इसके बाद में कोलेस्ट्रॉल को ये कम करता है, ट्राइग्लिसराइड को ये कम करता है, तो हार्ट के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। और अगर किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ है तो ये ब्लड शुगर को कम करने में मदद करता है। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर किसी को डायबिटीज़ है, कोई डायबिटीज़ का पेशेंट है, तो भी इस, अ, isabgol ki bhusi को ले सकते हैं और फ़ायदेमंद होता है। साथ ही साथ ब्लड प्रेशर को मेंटेन करता है। इवन अगर किसी का हाई ब्लड प्रेशर होता है तो उसे कम करता है और आसानी से आपके ब्लड प्रेशर को, कोलेस्ट्रॉल लेवल को, ग्लूकोज लेवल को पाइल्स की बीमारी को, कॉन्स्टिपेशन की बीमारी को धीरे धीरे रिड्यूस करता है, कम कर देता है। साथ ही साथ जिनको वज़न कम करना हो, अगर किसी का वज़न ज़्यादा है, वेट बहुत ज़्यादा है, वो चाहते हैं कि उनका वज़न कम हो जाए, तो ये बहुत अच्छा तरीका है। इसबगोल से आप आसानी से वज़न को कम कर सकते हैं और इजीली तरीके से विदाउट किसी साइड इफ़ेक्ट के आप वेट लॉस कर सकते हैं, मोटापे को कम कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आ, किसी पेशेंट को डायरिया होता है तो डायरिया में भी इसका बहुत अच्छा उपयोग किया जाता है, क्योंकि फाइबर की बहुत अच्छी मात्रा है, तो ये बहुत अच्छा कॉन्स्टिपेशन में काम करता है और इसी तरीके से ये डायरिया के केसेस में भी अच्छा काम करता है। लेकिन ध्यान रखें, डायरिया के केसेस में ये आप लेने की कोशिश न करें, कोशिश ये करें कि आपको ये कॉन्स्टिपेशन में लेना चाहिए। तो डायरिया के केसेस में अगर आप लेंगे, हो सकता है डायरिया ज़्यादा लगा दे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, ये डायरिया को बढ़ा भी सकता है। हालांकि डायरिया के केसेस में ये बहुत अच्छा उपयोग किया जाता है, लेकिन उससे ज़्यादा उपयोग कॉन्स्टिपेशन में किया जाता है। कॉन्स्टिपेशन को हटाने के लिए isabgol ki bhusi यानी psyllium husk बहुत ही ज़्यादा पहचाना जाता है। आसानी से आपको पंसारी की दुकान पर मिल जाता है, जिसकी मदद से आप बहुत ही हेल्थ बेनिफिट्स आप पा सकते हैं, इसके मिल सकते हैं। कितना लेना चाहिए? एक से दो चम्मच आपको दिन में एक बार लेना चाहिए और अगर आपको ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है तो दिन में दो बार ले सकते हैं। इसे खाने से पहले कम से कम आधा घंटे एक घंटे पहले आपको लेना चाहिए, जिससे कि आपके इंटेस्टाइन के अंदर अच्छे से काम कर सके। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर आप लंच कर रहे हैं या डिनर कर रहे हैं तो मिनिमम आधा घंटा तो होना ही चाहिए, थर्टी मिनट्स तो होनी चाहिए। आप थर्टी मिनट या एक घंटे पहले ले सकते हैं, जिससे कि इंटेस्टाइन के अंदर जाके अच्छा काम कर पाएगा, अच्छा परफॉर्म कर पाएगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, आसानी से आप यूज कर सकते हैं। अगर आपका फिर भी कोई प्रश्न इस वीडियो से संबंधित रह गया है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको लगता है वीडियो से आपकी हेल्प हुई है, अगर आपको लगता है कि इस वीडियो से किसी दूसरे की भी हेल्प हो सकती है, तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, ज़रूर वायरल कीजिएगा। ये बहुत ही कॉमन कॉमन जानकारियाँ हमारे जीवन में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती हैं। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरह किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।